नमस्कार स्टूडेंट्स, सभी को राम राम। फिर से एक बार मैं स्वागत करता हूं आपका पूरी गर्मजोशी से गुरु कृपा चैनल पर, आपके अपने चैनल पर। आपने अब तक मेरा साथ दिया इस चैनल पर, इसके लिए आपको बहुत तहे दिल से धन्यवाद। देखिए दोस्तों, बहुत दिनों बाद आज मिल रहे हैं और आज से मैं प्रॉमिस करता हूं आप सबके लिए कि डेली एक वीडियो मैं आपके लिए साइंस का और करंट जीके का ज़रूर डालूंगा। तो आज पेश है आपके सामने पहला हैंड रिटन, मेरे खुद के हाथों से लिखा हुआ हैंड रिटन नोट्स में गति, motion. दोस्तों motion हम पढ़ने जा रहे हैं, गति हम पढ़ने जा रहे हैं, तो ध्यान से इस पूरे वीडियो को देखिएगा। अब तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी करें अगर पसंद आए तो, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, मैकेनिक्स यानी यांत्रिकी का पार्ट है, फिजिक्स में आता है। एसएससी, रेलवे, एनटीपीसी जो एग्जाम्स होती है, आरआरबी हो गया आपका, है ना, एलडीसी है, या राजस्थान की जितनी भी एग्जाम्स है, चाहे वो रीट हो सेकंड लेवल साइंस मैथ का, या आपका फर्स्ट ग्रेड सेकंड हो, उसमें गति का एक चैप्टर आता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट आपका ये लेक्चर है। तो दोस्तों बिना देरी किए शुरू करते हैं। देखिए ध्यान से सुनिएगा। गति, motion, जब किसी वस्तु की स्थिति में समय के साथ परिवर्तन हो। सबसे पहले हम इसकी परिभाषा देखेंगे कि जो आपके सामने कुछ मैं पेन से भी इसमें थोड़ा सा ड्रॉ करूंगा ताकि आपको समझाता रहूं बीच बीच में। देखिए गति किसे कहते हैं, motion जिसको इंग्लिश में हम बोलेंगे, जब किसी वस्तु की स्थिति में समय के साथ परिवर्तन हो, किसके साथ परिवर्तन हो, समय के साथ परिवर्तन हो, तो कह सकते हैं कि गति हो रही है। गति को कभी भी दोस्तों अकेला नहीं समझा जा सकता जब तक कि किसी स्थिर वस्तु को इसके सापेक्ष ना माना जाए। इसका कहने का मतलब यह है दोस्तों कि गति हम एक स्वतंत्र वस्तु के लिए नहीं कह सकते हैं। इसका मतलब यह है कि जब कोई स्थिर वस्तु होगी तो स्थिर वस्तु की गति में समय के साथ अगर परिवर्तन होगा, उसकी स्थिति में समय के साथ परिवर्तन होगा, तो इसका मतलब वो वस्तु motion कर रही है, गति कर रही है। तो गति को कभी भी, ये लाइन लिख रखी है देखिए आप, कभी भी अकेला नहीं समझा सकता जब तक कि किसी स्थिर वस्तु को उसके सापेक्ष ना माना जाए। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि कोई वस्तु यहाँ पे जो स्थिर है तो ये गति हम कब बोलेंगे, जब कोई वस्तु स्थिर होगी। स्थिर होगी तो ही तो वो तो जो उसकी जो वो स्थिति है उसमें समय के साथ क्या होगा, परिवर्तन होगा। तो समय के साथ स्थिति में परिवर्तन किसके होगा, स्थिर वस्तु के होगा, और उस चीज को हम क्या कहते हैं दोस्तों, गति कहते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर अपने सामने आ रहा है कि मुख्य रूप से गति पांच प्रकार की होती है। मुख्य रूप से जो गति होती है दोस्तों वो पांच प्रकार की होती है। फर्स्ट जो हमारे सामने यहाँ पर motion आ रहा है, जो प्रकार है types का, वो है स्थानांतरीय रेखीय गति, लीनियर जो motion है जिसको हम इंग्लिश में बोलेंगे। ये देखिए यहाँ पे लिख रखा है लीनियर motion है, ट्रांसलेटरी motion, स्थानांतरीय गति। जब कोई वस्तु सीधी रेखा में गति करती है, जैसे सीधी पटरी पर जो रेलगाड़ी चलती है दोस्तों, हम सीधे रास्ते पर चल रहे हैं, किसी कोई गाड़ी चल रही है, या इस तरीके से जो पटरियां होती हैं उस पर सीधे अगर कोई रेलगाड़ी चल रही है तो वो गति जो है वो रेखीय गति कहलाएगी। कौन सी गति कहलाएगी दोस्तों, रेखीय गति कहलाएगी, ठीक है।
अब यहाँ पर मैंने एक इंपॉर्टेंट नोट, बहुत आसान चीज़ थी है, बाकी अब एक इंपॉर्टेंट नोट जो है वो यहाँ पे दिया हुआ है। रेखीय गति में मूल बिंदु से दाईं ओर की गति धनात्मक तथा बाईं ओर की गति ऋणात्मक होती है। देखिए रेखीय गति में मूल बिंदु से दाईं ओर की गति धनात्मक तथा बाईं ओर की गति क्या होती है, ऋणात्मक होती है। इसका मतलब ये हो गया कि जो मूल बिंदु है, यानी यहाँ से अगर कोई गाड़ी चल रही है, यहाँ से अगर कोई ट्रेन चल रही है, कोई गाड़ी चल रही है, हम चल रहे हैं, तो दाईं तरफ यहाँ पर तो गति को क्या लिया जाएगा, धनात्मक लिया जाएगा, और बाईं तरफ जो है वो गति को क्या लिया जाएगा दोस्तों, ऋणात्मक लिया जाएगा। तो इस बात का अपन ध्यान रखें। क्वेश्चन इसमें कोई टिपिकल नहीं बनता है, लेकिन एक सीधा सवाल पूछ लेते हैं कई बार। रेखीय गति के तो उदाहरण आते हैं, या फिर पूछ लेते हैं कि रेखीय गति में मूल बिंदु जो है उससे दाईं ओर की गति को धनात्मक रखेंगे, नेगेटिव रखेंगे, या दोनों प्रकार की होंगी, या फिर न्यूट्रल होंगी, तो आपका आंसर वहां पर होगा दोस्तों धनात्मक। ठीक है, चलिए अभी जस्ट हम आगे चलते हैं। गति के हम प्रकार पढ़ रहे हैं, पहला हमने देख लिया। सेकंड जो है हमारे सामने वो है रोटेटरी motion, यानी घूर्णन गति। घूर्णन गति में क्या है दोस्तों, सबसे पहले हम परिभाषा पढ़ रहे हैं कि जब कोई पिंड किसी अक्ष के परितः घूमता है, परितः का मतलब हो गया यहाँ पर दोस्तों चारों तरफ, परितः का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, चारों तरफ। When an object rotates around its axis is called rotatory motion. जैसे अर्थ जो है, हमारी जो पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी क्या करती है, हमारी पृथ्वी चारों तरफ से गोल है, आपको पता है पृथ्वी चारों तरफ से गोल है, और earth rotates on its axis, यानी पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना, किसी एक अक्ष पर पृथ्वी रखी रुकी हुई है और उसके चारों तरफ वो क्या कर रही है, चक्कर लगा रही है, तो उसकी गति को दोस्तों हम कौन सी गति कहेंगे, घूर्णन गति यहाँ पर हम कहेंगे। इसके अलावा देखिए, और मैं इसमें आपको उदाहरण बता सकता हूँ, जैसे कुम्हार के चाक का पहिया। अब कुम्हार के चाक के पहिए में क्या होता है दोस्तों, जैसे इस तरीके से ये अपने सामने एक बार मैं बनाऊं तो ये चाक है और इस चाक का इस तरीके से चाक है, तो बीच में एक सेंटर पॉइंट होता है कहीं पर, इस तरीके से सेंटर पॉइंट होता है, और उस चाक को उस सेंटर पॉइंट के चारों तरफ क्या किया जाता है दोस्तों, जैसे मैं घुमा रहा हूँ ऐसे घुमाया जाता है, और उसके बीच में रखकर जो कुम्हार है वो अपनी मिट्टी को मनचाहा मटकी या जो भी उसको बनाना है ऐसा बर्तन बनाता है दोस्तों। तो वो भी कौन सी गति हो जाएगी अपने सामने, घूर्णन गति हो जाएगी। कौन सी गति हो जाएगी दोस्तों, घूर्णन गति हो जाएगी। थर्ड नंबर जो आता है हमारे सामने दोस्तों, कंपनीय गति, यानी किसी निश्चित बिंदु के दाएँ बाएँ या गति जो ऊपर नीचे है उस गति को हम कौन सी गति कहते हैं, कंपनीय गति कहते हैं। ठीक है, इसमें ऊपर नीचे नहीं लिख रखा है, कोई बात नहीं है। किसी निश्चित बिंदु के दाएँ बाएँ या ऊपर नीचे की गति को हम कौन सी गति कहेंगे दोस्तों, वाइब्रेटरी motion यानी कंपनीय गति कहेंगे। तो इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। चलिए नेक्स्ट पेज के हम चलते हैं। अगली जो गति का प्रकार हमारे सामने आ रहा है दोस्तों, ये देखिए मैंने थोड़ा फुल स्क्रीन कर दिया, समझ में आ रहा होगा। वृत्तीय गति, कौन सी गति, वृत्तीय गति यानी सर्कुलर motion. देखिए जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार पथ पर गति करती है, जैसे आप, आप मुझे बताइए कि जैसे हम किसी ग्राउंड के, कई बार हम जैसे आरपी का फिजिकल स्टूडेंट्स तैयारी करते हैं या और किसी के फिजिकल तैयारी करते हैं, तो किसी ग्राउंड के वो दस या आठ चक्कर निकालते हैं, जिसको बोलते हैं कि भाई राउंड लगा रहा हूँ मैं ग्राउंड के, ताकि मेरा फिजिकल क्लियर हो सके। तो उस वृत्ताकार पथ पर उसका गति करना, राउंड मानना वृत्तीय गति के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसके अलावा एरोप्लेन नीचे उतरने से पहले सबसे पहले क्या करते हैं, गोल चक्कर लगाते हैं, ठीक है। ये भी कौन सी गति का उदाहरण है, वृत्तीय गति का उदाहरण। यहाँ पे इस एरोप्लेन को सही कर लेंगे, यहाँ ये एरोप्लेन नहीं है दोस्तों, ये आपका यहाँ पर आएगा हेलीकॉप्टर। क्या आएगा, हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर जो है वो इसमें आएगा, ठीक है, क्योंकि एरोप्लेन तो क्या है सीधे नीचे उतरते हैं, वो गोल चक्कर नहीं लगाते हैं, लेकिन हेलीकॉप्टर जो है हेलीपैड पे उतरने से पहले गोल चक्कर लगाते हैं ताकि उन्हें उस हेलीपैड का अच्छे से अंदाजा हो सके और उतरते समय उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आए। तो ऐसी गति जिसमें वृत्ताकार पथ के यानी सर्कुलर जो पाथ है उसके चारों तरफ Motion हो सके, वो सर्कुलर Motion ही वृत्तीय गति कहलाता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है निरुद्देश्य गति। देखिए तो बहुत आसान है, रैंडम Motion. इस प्रकार की गति में कोई दिशा निश्चित नहीं होती है दोस्तों। अब वो जो गति करने वाली वस्तु है वो लगातार अपनी दिशा बदलती रहती है, अपनी दिशा क्या करती रहती है, बदलती रहती है। दिशा बदलने का कोई पैटर्न जो है वो नहीं होता है। कैसे? गैसीय अवस्था में अणुओं की गति, मॉलिक्यूल्स की गति, गैसीय अवस्था में अणुओं यानी मॉलिक्यूल्स की गति। अब देखिए, अगर आपने कोई अगरबत्ती जलाई तो उसके धुआं जो है, उस धुएं में जो उपस्थित अणु है या कोई गैस है, एलपीजी का सिलेंडर अगर वो लीक हो रहा है तो उसके गैस के जो अणु है दोस्तों, उनकी गति चारों तरफ फैल जाएगी। उनकी एक निश्चित दिशा नहीं है कि हमें सीधे ही जाना है, हमें गोल वृत्तीय दिशा में घूमना है, हमें रेखीय दिशा में घूमना है, ऐसा नहीं है। अच्छा, इसको अपन अगर नहीं माने, इसमें अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैं आपको दूसरा उदाहरण देता हूँ दोस्तों, तितली का। किसका उदाहरण देता हूँ? तितली का उदाहरण देता हूँ। तो तितलियां जो होती है, तितलियों की जो गति होती है दोस्तों, वो भी यादृच्छिक गति यानी निरुद्देश्य गति होती है। यादृच्छिक गति बोलते हैं इसको। दूसरा नाम क्या है इसका दोस्तों? यादृच्छिक गति। मैं लिख देता हूं यादृच्छिक गति, ठीक है। आज बोर्ड पर नहीं पढ़ा पा रहे हैं किसी वजह से, पीडीएफ के जरिए पढ़ा रहा हूं, तो थोड़ा सा आप।